हेलो एवरीवन, गुड मॉर्निंग, नमस्कार। इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे 2 August 2021 के द हिंदू के मेजर एडिटोरियल्स के बारे में। इस वीडियो में हम लोग तीन एडिटोरियल्स को डिस्कस करेंगे, एनालिसिस करेंगे। पहला आर्टिकल लॉन्ग ओवरड्यू करके आर्टिकल है। यह आर्टिकल बेसिकली बात करता OBC reservation in all India quota medical seats पर। इसको लेकर अभी जो सेंट्रल गवर्नमेंट ने नोटिफाई किया, अप्रूवल दिया, उसके बारे में। सेकंड सीट है, सेकंड आर्टिकल जो है वो इल्यूजिव गोल्ड करके एक आर्टिकल, यहाँ पर आप देखें नीचे। ये आर्टिकल बेसिकली टोक्यो ओलंपिक 2020 के अंदर इंडिया अभी भी गोल्ड की तलाश में या गोल्ड मेडल की तलाश में, इसको लेकर एक आर्टिकल है। थर्ड आर्टिकल है cycle of low growth higher inflation. ये आर्टिकल इकोनॉमी से रिलेटेड है। तीनों एडिटोरियल्स को हम लोग पढ़ेंगे। सबसे पहले बात करेंगे लॉन्ग ओवरड्यू। लॉन्ग ओवरड्यू का मतलब है एक बहुत पुरानी और बहुत ही पेंडिंग डिमांड जो है ये थी किस चीज़ को लेकर कि all India quota medical seat के अंदर ओबीसी को रिजर्वेशन दिया जाए। अब ऑल इंडिया कोटा बेसिकली क्या है इसके बारे में आप डिस्कस करते हैं। देखिए 1986 में सुप्रीम कोर्ट के डायरेक्शन के थ्रू ये इंट्रोड्यूस किया गया था और सुप्रीम कोर्ट ने बोला था कि 15% सीट जो है under graduate medical colleges, medical की और डेंटल सीट्स का और पोस्ट ग्रेजुएट की जो 50% सीट है स्टेट गवर्नमेंट के जो कॉलेजेस होते हैं उनको सरेंडर करनी पड़ेगी ऑल इंडिया कोटा में। इसको मैं आपको ब्रीफ कर दूं फिर से। देखिए मान लेते हैं सेंट्रल गवर्नमेंट के जो कॉलेज होंगे डेंटल और मेडिकल कॉलेज, वहाँ पर ऑल इंडिया कोटा है, लेकिन स्टेट गवर्नमेंट के कॉलेजेस में एक तरीके से नहीं था क्योंकि एक डोमिसाइल का या रेजिडेंशियल का एक कंडीशन होती थी। इसी कॉन्टेक्स्ट में 1986 में सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि कुछ सीट को जो है जो आप जो है सरेंडर करिए ऑल इंडिया कोटा के लिए, जहां पर सेंट्रल पूल जो लागू किया जा सके। उसी कॉन्टेक्स्ट में ये आर्टिकल है कि ये 1986 का जो एक तरीके से प्रोसीजर था 15% अंडर ग्रेजुएट के लिए और 50% पोस्ट ग्रेजुएट के लिए, उसको ओबीसी और ईडब्ल्यूएस के लिए लागू नहीं किया गया था। हालांकि शेड्यूल्ड कास्ट और शेड्यूल्ड ट्राइब्स को बहुत बाद में लागू किया गया था। तो इसके बारे में आर्टिकल है कि यहाँ पर एक तरीके से ओबीसी रिजर्वेशन को लागू कर देने से all India quota medical seat के अंदर एक जो डिस्क्रिमिनेटरी पॉलिसी थी या भेदभावपूर्ण रणनीति नीति थी उसका अंत आपको देखने को मिलेगा। अब सवाल ये भी उठता है कि क्या सरकार ने ये एक तरीके से अपनी इच्छा से किया है या इसमें जुडिशरी का एक अपना रोल है। तो जुडिशरी ने डेफिनेटली एक मेजर रोल प्ले किया, खासकर मद्रास हाई कोर्ट का इसमें मेजर रोल है इसको इम्प्लीमेंटेशन करवाने में। तो यहाँ पर बात की जा रही है कि ऑल इंडिया कोटा के अंदर ओबीसी यानी अदर बैकवर्ड क्लासेस के लिए सीट जो स्टेट के द्वारा सरेंडर की जाती थी, यानी जो कंपलसेशन है कि स्टेट, अगर मान लेते हैं एक स्टेट है यूपी, यूपी में 100 सीट है कॉलेज के अंदर, मेडिकल कॉलेज के अंदर, तो 15% जो अंडर ग्रेजुएट की सीट है उसको ऑल इंडिया कोटा के लिए जो सरेंडर करनी पड़ेगी, यानी पूरे देश के बच्चों के लिए जो सेंट्रल गवर्नमेंट में रिजर्वेशन लागू होता है सेम यहाँ पर भी लागू होगा। ये इसका सिंपल सिंपल सा मतलब है, ठीक है। इसके अलावा ये बोला जा रहा है कि डेफिनेटली ये जो डिमांड थी बहुत पुरानी डिमांड थी, अदर बैकवर्ड क्लासेस को जो इसमें एक तरीके से एंटर किया जाए या रिजर्वेशन को लेकर जो है वो लागू किया जाए। और इसके अलावा आप देखेंगे इसी कॉन्टेक्स्ट में देर आए दुरुस्त आए इस तरह की कहावत होती है, उस चीज़ को इम्प्लीमेंटेशन करना कि ये एक अच्छा स्टेप है, लेकिन भले इसमें देरी होगी हो। लेकिन एक और चीज़ आपको देखेंगे, इसमें बैलेंस बनाने की कोशिश करेगी या 10 परसेंट जो रिजर्वेशन दिया गया था इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन या ईडब्ल्यूएस को, वो भी इसमें लागू कर दिया गया है। अब इस इस पूरे कॉन्टेक्स्ट में ये पूरा जो घटनाक्रम है इसमें दो एक तरीके से इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेंगे। पहला डीएमके पॉलिटिकल पार्टी, डीएमके जो कि तमिलनाडु के एक मेजर पॉलिटिकल पार्टी और इस टाइम पे जो एम के स्टालिन हैं डीएमके के ही सीएम है, डीएमके पॉलिटिकल पार्टी से ही बिलोंग करते हैं, राइट। तो उनका और मद्रास हाई कोर्ट का रिसेंट में वर्डिक्ट, मद्रास हाई कोर्ट में एक पिटीशन फाइल करी गई थी कि ईडब्ल्यूएस पहले ये बोला जा रहा था कि स्टेट अपने हिसाब से इंप्लीमेंट कर देंगे ओबीसी कोटा को, लेकिन वो नहीं किया गया। तो उस कॉन्टेक्स्ट में मद्रास हाई कोर्ट में पिटीशन फाइल करेगी। मद्रास हाई कोर्ट ने बोला कि क्योंकि पिछले साल टाइम कम था, इस उस सेशन से लागू नहीं हो सका, उसके बाद वाले सेशन से लागू कर दीजिए दो हज़ार इक्कीस बाईस से, 2021 वाला जो सेशन होगा। लेकिन 2021 का जब नोटिफिकेशन आया तब भी इसको लागू नहीं किया गया था। तो उस कॉन्टेक्स्ट में पिटीशन फाइल करेगी और मद्रास हाई कोर्ट ने सेंट्रल गवर्नमेंट को बोला कि हमने जो ऑर्डर दिया था आप उसको नए फॉलो करके एक तरीके से court of contempt contempt of court एक तरीके से कि आपने कोर्ट के ऑर्डर की अवमानना कर रहे हैं, उस कॉन्टेक्स्ट में फाइनली अप्रूवल मिला कि इन जो सीट्स होंगी ऑल इंडिया कोटा के अंदर, इसमें ईडब्ल्यूएस यानी इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन और ओबीसी दोनों के रिजर्वेशन जो लागू किया जाएगा। जैसा कि बताया 1986 में ऑल इंडिया कोटा को जो है क्रिएट किया गया था सुप्रीम कोर्ट के द्वारा, सुप्रीम कोर्ट की डायरेक्शन के द्वारा, और इसमें ये बोला गया था कि कई कुछ सीट्स को जो है डोमिसाइल या रेजिडेंशियल जो कंडीशन होती है उनके बिना मेरिट बेस पर जो है एडमिशन होना चाहिए। इससे पहले अगर आप देखेंगे सुप्रीम कोर्ट ने शेड्यूल्ड कास्ट और शेड्यूल्ड ट्राइब्स के लिए कोटा जो है लागू कर दिया था। 2007 में सुप्रीम कोर्ट ने अलाउ किया था कि 15 परसेंट शेड्यूल्ड कास्ट के लिए और साढ़े सात percent seven point five percent scheduled tribe के लिए ऑल इंडिया कोटा में रिजर्वेशन होगा। तो इस कॉन्टेक्स्ट में जो रिजर्वेशन को कंप्लीट इंप्लीमेंटेशन किया गया है ऑल इंडिया कोटा के अंदर और ख़ासकर मेडिकल और डेंटल कॉलेजेस के अंदर। देखिए पचास इसमें एक और जब ये पूरा का पूरा केस मद्रास हाई कोर्ट में था तो मेडिकल काउंसिल ऑफ इंडिया इसका विरोध कर रहे थे कि इम्प्लीमेंटेशन नहीं होना चाहिए ओबीसी रिजर्वेशन को ले, क्योंकि ओबीसी रिजर्वेशन को लेकर मेडिकल काउंसिल ऑफ इंडिया का एक अपना ओपिनियन है, लेकिन भारत सरकार ने ये बोला या सेंट्रल गवर्नमेंट ने बोला कि पहली बात रिजर्वेशन को लेकर जो है 50 परसेंट की लिमिट को जो है ये क्रॉस नहीं करता, और दूसरा ओबीसी कोटा अगर हम लागू नहीं करते तो डेफिनेटली डिस्क्रिमिनेटरी या भेदभावपूर्ण एक तरीके से होगा कि शेड्यूल्ड कास्ट और शेड्यूल्ड ट्राइब्स के लिए रिजर्वेशन लागू है लेकिन ओबीसी के लिए लागू नहीं है, तो एक तरीके से भेदभावपूर्ण से चीज़ें लगेगी। तो उस कॉन्टेक्स्ट में लागू किया गया और मद्रास हाई कोर्ट का एक इंपॉर्टेंट रोल इसके अंदर है। हालांकि सुप्रीम कोर्ट के अंदर भी इसको लेकर पिटीशन पेंडिंग है, सलोनी कुमारी का एक केस है जिसकी हियरिंग 3 अगस्त 2021 को होने वाली। तो मद्रास हाई कोर्ट का, डीएमके का एक इंपॉर्टेंट रोल रहा है और फाइनली इसी एकेडमिक ईयर से जो है लागू कर दिया गया मेडिकल एग्जामिनेशन के अंदर। इवन नेशनल टेस्टिंग एजेंसी ने अपनी वेबसाइट पे ये मेंशन भी कर दिया है कि 27 परसेंट ओ बी सी के लिए और 10 परसेंट ई डब्ल्यू एस के लिए रिजर्वेशन जो है लागू होगा।
आप लोगों के लिए एक सवाल है कि ई डब्ल्यू एस जो इकोनॉमिकली वीकर सेक्शन को 10% रिजर्वेशन दिया गया, ये किस कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट के थ्रू दिया गया, वो आप नीचे मेंशन करेंगे। सेकेंड आर्टिकल है जो एलिजियो गोल्ड करके एक आर्टिकल है कि भारत अभी भी ओलंपिक के अंदर मेडल की तलाश कर रहा है और भारत अभी भी सर्च कर रहा है, यानी गोल्ड की तलाश में है। Olympic games enter the second week, Tokyo Olympic जो है सेकेंड वीक के अंदर एंटर कर गए हैं। इन सब के बीच भी भारत अभी भी गोल्ड की तलाश कर रहा है। भारत ने अब तक दो ही मेडल जीते हैं, एक सिल्वर है मीराबाई चानू का और सेकंड जो आ, कल ब्रॉन्ज मेडल जीता था पीवी सिंधु ने बैडमिंटन के अंदर। यहाँ पर बात की जा रही है कि नाइन्टी, उन्नीस सौ के आसपास जब गेम शुरू हुए थे तब से लेकर अब तक भारत से बहुत ज़्यादा उम्मीद हम रखते हैं, बहुत उम्मीदें होती हैं, लेकिन फाइनल में जब रिजल्ट आता तो बहुत ज़्यादा मेडल हम नहीं जीत पाते। ये रियलिटी है। रीज़न क्या है क्या नहीं है उनके अलग-अलग अपना ओपिनियन हो सकता है। लेकिन यहाँ पर आप देखेंगे दुनिया का सेकंड मोस्ट पॉपुलेशन नेशन, दुनिया की सबसे दूसरी सबसे ज़्यादा आबादी वाला देश, लेकिन मेडल आप देखें वो सिंगल डिजिट के अंदर रहते हैं या नए के बराबर आप मान सकते हैं कि अगर 2016 ओलंपिक में हमने दो मेडल जीते तो उसको सिंगल डिजिट के अंदर है या नए के बराबर कंसिडरेशन कर सकते हैं। दूसरा 2020 के जो टोक्यो ओलंपिक है जो 2021 में हो रहे हैं कोविड नाइन्टीन के डिले की वजह से, अब तक हमने सिर्फ दो मेडल जीते हैं। तीसरा मेडल कंफर्म हो चुका है लवलीना बोरगोहेन के द्वारा जो कि बॉक्सिंग के अंदर होगा। तो तीन मेडल आप मान सकते हैं अभी तक। आने वाले टाइम में हॉकी की टीम है या रेसलिंग के जो मैच होने वाले हैं उनमें हो सकता है कि हमें कुछ मेडल्स और इंक्रीज हो जाएं, लेकिन फिर भी ये डबल डिजिट को क्रॉस कर जाएगा इतनी पॉसिबिलिटी थोड़ी कम नज़र आती है। इन सब के अलावा भारत ने अब तक जो दो मेडल जीते हैं, जिसमें एक मेडल है सिल्वर मेडल जो कि मीराबाई चानू ने 49 के वेट कैटेगरी के अंदर जो है वो जीता है, और सेकंड जो है वो ये गारंटी कर दिया कि मिनिमम ब्रॉन्ज तो आएगा ही लवलीना बोरगोहेन के द्वारा। असम की जो ये प्लेयर हैं, असम, असम स्टेट से बिलोंग करते, इंडिया के प्लेयर हैं, राइट। और हालांकि अभी इनका मैच बाकी है, सेमीफाइनल होगा, उसके बाद ये फाइनल खेलेंगी, उस, हो सकता है सिल्वर या गोल्ड की पोस्ट, हम ये चाहेंगे गोल्ड जीते। लेकिन बड़ा दुखदाई चीज़ें क्या होती है, जैसे लवलीना बोरगोहेन का जो गांव है असम के अंदर, इवन वहाँ तक सड़क की कनेक्टिविटी भी नहीं है। आज न्यूज़पेपर में आया कि उनके स्वागत के लिए सड़क बनाई जा रही, उससे पहले उस गांव में सड़क कनेक्ट नहीं कर रही थी, तो ये एक ख़राब सिचुएशन लगती है। इनके अलावा कल जो है बैडमिंटन में पीवी सिंधु ने भारत के लिए सेकंड मेडल जीता। थर्ड मेडल जो लवलीना वाला अभी कंफर्म, लेकिन उसका गेम का प्रोसीजर के बाद वो दिया जाएगा कि उनको ब्रॉन्ज मिलेगा, सिल्वर मिलेगा या गोल्ड मिलेगा। कल जो बैडमिंटन के अंदर मैच हुआ था पीवी सिंधु का, उन्होंने चाइनीज़ प्लेयर जो है ही बिंग जियाओ इनको हराया था 21-13 21-15 से, और इससे पहले आप देखेंगे मीराबाई और लवलीना दोनों मणिपुर और असम यानी नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट से आते हैं और नॉर्थ ईस्ट के अंदर ये माना जाता है कि स्पोर्टिंग एबिलिटी बहुत ज़्यादा है। अगर उसमें एक तरीके से लाइट जैसी लगती है, सिमरिंग इन द सेंस की जगमग जगमगाहट जैसी चीज़ें लगती है कि इस पर्टिकुलर एरिया के अंदर, नॉर्थ ईस्ट के अंदर स्पोर्ट्स के लेकर बहुत ज़्यादा एबिलिटीज़ है। और क्योंकि इनके अंदर अगर आप देखेंगे मीराबाई हो, लवलीना हो, दोनों का एक इंपॉर्टेंट रोल रहा है, चाहे हार्ड वर्क हो, स्ट्रेंथ हो, फैमिली या स्पोर्ट अथॉरिटी ऑफ इंडिया, इनका अपना अपना रोल है। इनके अलावा पीवी सिंधु ने एक हिस्ट्री क्रिएट करी है, पहली इंडियन वुमेन होगी जो दो मेडल जीत चुकी है ओलंपिक के अंदर। इनके अलावा इससे पहले बड़ा एक एक मैच हुआ था सेमीफाइनल में जो हार गई थी पीवी सिंधु चाइनीज़ ताइपे के प्लेयर ताई जू यिंग के अगेंस्ट, और इवन ताई जू यिंग जो है ये भी फाइनल में हार गई है चाइना प्लेयर के खिलाफ। चाइनीज़ ताइपे यानी ताइवान के प्लेयर और चाइना चाइना मेनलैंड, ठीक है, दोनों में डिफरेंस है। तो ये चाइनीज़ ताइपे के नाम से ताइवान खेलता है क्योंकि वन नेशन की पॉलिसी को फॉलो करता है। इसके अलावा यहाँ पर ये भारत ने एटलीस्ट ब्रॉन्ज जीता उसमें, तो दो मेडल हो गए। थर्ड जो है लवलीना बोरगोहेन। इनके अलावा जो अच्छी न्यूज़ जो हम देख रहे हैं, कल हमने देखा कि इंडियन हॉकी टीम ने, मेंस हॉकी टीम ने आ, एक तरीके से ग्रेट ब्रिटेन को हरा के सेमीफाइनल में एंट्री किया। 1972 के बाद पहली बार जो है वो हम लोग सेमीफाइनल के अंदर गए हैं, यानी 49 ईयर के आसपास। 1980 में भारत ने गोल्ड ज़रूर जीता था, लेकिन 1980 के आस में जब गेम हुए थे तब ये फॉर्मेट नहीं था, ये अलग फॉर्मेट था, राइट। इनके अलावा अभी भारत का मैच होने वाला है वुमेन हॉकी का, हालांकि वो मैच ऑस्ट्रेलिया के साथ डिफिकल्ट मैच माना जाता है, लेकिन जैसे ही हमने विक्ट्री हासिल करी मेन टीम ने तो कॉन्फिडेंस जो है डेफिनेटली बूस्टअप हुआ होगा। इनके अलावा ओलंपिक में हमें उम्मीद है कि कमलप्रीत कौर, जो कि उन्होंने एक्सीलेंट थ्रो किया था 64 मीटर का डिस्कस थ्रो के अंदर, ये मेडल जीत सकती है। इनकी इनसे पॉसिबिलिटीज़ है। आने वाले टाइम में रेसलिंग के मैच स्टार्ट हो रहे हैं तीन अगस्त से, तब भी पॉसिबिलिटी यानी कल से ही रेसलिंग के मैच स्टार्ट हो जाएंगे भारत के कॉन्टेक्स्ट में, और उम्मीद है कि मैच जीते। मैरी कॉम जो है वो बॉक्सिंग में हार गई। इवन उन्होंने ये भी बोला कि एक तरीके से जो पॉइंट्स का जो कंसिडरेशन था वो सही नहीं हुआ था। शूटिंग और आर्चरी में भी हम लोग अच्छा परफॉर्म नहीं कर पाए। इवन जो हमें बहुत ज़्यादा उम्मीद थी सौरभ चौधरी और मनु भाकर से, वो अच्छा मोमेंट नहीं हो पाया। कुछ रीज़न रह सकते हैं, जैसे ममू सॉरी मनु भाकर की जो गन थी वो एक तरीके से उसमें माल फंक्शन हो गया था या प्रॉब्लम हो गया था। लेकिन इसमें देखिए, पहली बात ये केवल इंडिविजुअल एक्सीलेंस की बात नहीं होती। ओलंपिक ओलंपिक को माना जाता है दुनिया की सबसे बड़ी स्पोर्टिंग इवेंट, और यहाँ पर एक मेंटल स्ट्रेस भी होता है, प्रेशर भी होता है, कंट्री की तरफ से मेडल जीतने का दबाव भी होता है। इवन बड़े बड़े जो आप देखेंगे प्लेयर, जैसे टेनिस चैंपियन जो है नोवाक जोकोविच, वो इवन ब्रॉन्ज मेडल तक जीतने में सफल नहीं हुए। इवन साइमन बाइल जो जिमना जिमनास्ट है, उन्होंने अपने नाम इसलिए विड्रॉ कर लिया कि उनको लगता है कि मेंटल मेंटल फटीग या एक तरीके से मानसिक रूप से वो थके हुए लगते हैं। इंडियन कंटिजेंट से यानी भारतीय दल से बहुत ज़्यादा उम्मीदें हैं, लेकिन सेकेंड वीक में हम एंटर कर रहे हैं, कुछ ही दिन ओलंपिक के बचे हैं, तो भारत कितने मेडल जीत सकता है ये अभी भी एक सवाल है। तो आपको पर्सनली कितने मेडल लगता है कि इंडिया 2021 के 2020 के टोक्यो ओलंपिक में जो 2021 में हो रहे हैं कितने मेडल जीत सकता है?
भारत और कौन कौन से ऐसे प्लेयर है जिसमें सबसे ज़्यादा आपको आने वाले जो गेम्स होंगे, खासकर रेसलिंग के गेम्स होने वाले हैं। इंडिया की मैन हॉकी टीम का सेमीफाइनल होने वाला है बेल्जियम से। कितने मेडल्स की आप उम्मीद रखते हैं इंडियन टीम से, इस इंडियन कॉन्टिजेंट से, भारतीय दल से जो कि पार्टिसिपेट कर रहा है टोक्यो ओलंपिक 2020 के अंदर। इसके बाद बात करेंगे a cycle of low growth higher inflation करके एक आर्टिकल है। ये सबसे अच्छा आर्टिकल कहूँगा और मोस्ट इंपॉर्टेंट है क्योंकि इकोनॉमी को, इकोनॉमी के बहुत सारे वर्ड, बहुत सारे टर्म्स इसके अंदर मेंशन की गई है, उनके बारे में भी डिस्कस करेंगे। A cycle of low growth यानी विकास की दर जो है कम है, ग्रोथ जो है वो कम आपको नज़र आता है। दूसरा higher inflation, inflation in the sense की महंगाई, मुद्रास्फीति ये आपको ज़्यादा देख-, देखने को मिलेगी। इनके अलावा यहाँ पर ये बोला गया कि जब तक पॉलिसी एक्शन इंश्योर नहीं करेंगे हायर डिमांड को, डिमांड एंड ग्रोथ, इकोनॉमी के पूरे कंसेप्ट को समझने के लिए डिमांड एंड सप्लाई का एक मेजर रोल रहता है। इसको समझ लेने से इकोनॉमी के बहुत सारे कंसेप्ट भी क्लियर हो जाते हैं। तो जब तक हम लोग डिमांड एंड ग्रोथ को इंश्योर नहीं करेंगे तब तक जो इंडिया कंटिन्यू करता रहेगा के सेव्ड रिकवरी के बारे में, यानी जब तक हम इंश्योर नहीं करेंगे अपनी पॉलिसीज़ के थ्रू कि एक हायर डिमांड एंड ग्रोथ हो, तब तक इंडिया के सेव्ड रिकवरी जो है उसमें चलता रहेगा। अब के सेव्ड रिकवरी बेसिकली क्या है, ऐसे के एक वर्ड मान लेते हैं, तो इसमें क्या होगा कि भारत की इकोनॉमी के जो सेक्टर्स हैं वो अलग-अलग ग्रोथ कर रहे हैं, किसी में कमी है, किसी में पॉजिटिवनेस है। तो इस कॉन्टेक्स्ट में क्या है कि ओवरऑल ग्रोथ के लिए अच्छा इंडिकेशन नहीं है। तो ये बोला गया कि जब तक हम लोग इंश्योर नहीं करेंगे कि डिमांड को बूस्टअप करना है, ग्रोथ को बूस्टअप करना है, भारत इसी रिकवरी के फेज के अंदर रहेगा, राइट। इसमें सबसे पहले बताया गया कि in recent time right leaning economist, यानी जो एक तरीके से दक्षिणपंथी अर्थशास्त्री, वो ये सोचते हैं कि भारत में भारत सरकार को कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, इकोनॉमी जो है अपने आप रिवाइव कर लेगी, अपने आप जो है रिकवर कर लेगी। ये एक तरीके से मानना है राइटिस्ट का। और इनके अलावा अगर आप देखेंगे तो इनके साथ डिसएग्री, जो इनके साथ डिसएग्री होते हैं उनको ये बोलते हैं doomsday merchants. Doomsday merchant का मतलब होता है ऐसे प्रलय का दिन या क़यामत का दिन, इस तरीके से। तो इस कॉन्टेक्स्ट में बोला गया ये इकोनॉमिस्ट जो है राइटिस्ट जो होते हैं, राइट लीनिंग इकोनॉमिस्ट, ये इनका अपना ओपिनियन है कि जैसे ग्रेट डिप्रेशन जब हुआ था इकोनॉमीज़ के अंदर, जब दुनिया भर में एक तरीके से 1929 के आसपास पूरी दुनिया में एक महान मंदी जिसको बोलते हैं वो देखने को मिला, उसके बाद इकोनॉमी अपने आप रीबाउंड कर गई थी या रिकवर कर गई थी। तो सेम चीज़ें इस तरह के लगती है। तो इसी कॉन्टेक्स्ट में चार इंपॉर्टेंट लॉजिकल स्टेप बताए हैं कि देखिए ग्रेट डिप्रेशन का जो रिकवरी थी उसका और अब जो है डिफरेंस है। डिफरेंस कैसे है, जैसे पहला फैक्टर आता है डिमांड। डिमांड मतलब मांग, राइट। जब ग्रेट डिप्रेशन हुआ तब सेकेंड वर्ल्ड वार के दौरान डिमांड क्रिएट करी गई थी और ख़ासकर यूनाइटेड स्टेट यूएसए, क्योंकि उस युद्ध में अपने आप को डिस्ट्रक्शन से या तबाह होने से उसने अपने आप को सेव कर लिया था, तो उन्होंने इंडस्ट्रियल कैपेबिलिटीज़ को जो है यूज़ किया सप्लाई बेस को बढ़ाने के लिए अलाइड एफर्ट्स के थ्रू, राइट। इनके अलावा ये जो सिनेरियो है इस टाइम पे जब हम कोविड नाइन्टीन के बाद रिकवरी की बात करते हैं, डिफरेंट है। डिफरेंट क्या है कि यहाँ पर कोई डिमांड, यहाँ पर कोई वार नहीं हुई है जिसकी वजह से डिमांड क्रिएट की जाए, अलग तरीके से एक, एक तरीके से आपको आपदा देखने को मिलेगी। कोविड नाइन्टीन का एक रिजल्ट क्या हुआ, डिमांड डिस्ट्रक्शन, यानी मांग जो ख़त्म हो गई, मांग जो है न के बराबर है और इसका इम्पैक्ट हो रहा है, लोगों की नौकरियाँ गई हैं और नौकरियों के साथ अगर जिसने रिटेन भी कर लिया, मान लेते हैं कि उसको जो दोबारा मिल भी गई है, तो पे कट देखने को मिलता है, सैलरी कट देखने को मिलता है। ये जो दोनों ट्रेंड्स हैं कि पहली बात डिमांड कम है, दूसरा लोगों की नौकरियां गई है और इवन, इवन जिसको नौकरियां मिली है उनको भी पे कट देखने को मिला है, ये कंफर्म किए गए हैं centre for monitoring Indian economy और दूसरे सर्वेज ने, यानी बहुत सारे ऐसे सर्वेज और इंडिकेटर हैं जिन्होंने दोनों चीज़ों को कंफर्म किया है। अगर आप देखेंगे भारत में ये माना जाता है कि ब्राइट स्पॉट की तरह कि जहाँ भारत में एक तरफ आप देखेंगे डिमांड डिस्ट्रक्शन है, लोगों की नौकरियां गई है और कुछ जो जिन्होंने रिटेन किया उनको पे कट देखने को मिला, हालांकि ये पूरी दुनिया में इम्पेक्ट हुआ है, लेकिन वेस्टर्न इकोनॉमीज़ में एक जो अच्छी चीज़ आप बोल सकते हैं, ब्राइट स्पॉट आप देख सकते हैं कि वहाँ पर पैसा इन्वेस्ट किया गया, इकोनॉमी के अंदर पैसा इन्वेस्ट किया गया, खर्च किया गया और उसके बाद डिमांड को बूस्टअप करने में मदद भी हुई। और अभी रिसेंट में वर्ल्ड इकोनॉमिक आउटलुक की एक रिपोर्ट आई थी, अपडेट किया गया था, जिसमें भारत की इकोनॉमिक रिकवरी को 12.5% से घटाकर 9.5% कर दिया गया है 2021-22 के फाइनेंशियल ईयर में। इवन ये भी बोला गया कि वैक्सीनेशन का डायरेक्ट लिंक है ग्रोथ के साथ, तो वैक्सीनेशन और ग्रोथ दोनों का रिलेशन है। जहां पर वेस्टर्न कंट्रीज़ में, वेस्टर्न चाहे यूरोप हो चाहे यूएसए हो, वहाँ पर वैक्सीनेशन ड्राइव तेज़ी से हुआ और वहाँ पर आप देखेंगे कि इकोनॉमी की जो ग्रोथ रेट है उसके अंदर भी पॉजिटिविटी देखने को मिली। इनके अलावा भारत के कॉन्टेक्स्ट में दो तीन कंसर्न है। पहली कंसर्न क्या है कि इंडिया का जो एक्सपोर्ट है उसमें प्रॉब्लम आती है, एक तो फ्राइट कॉस्ट जो इंक्रीज हो रही है, दूसरा कंटेनर्स की नॉन अवेलेबिलिटी है, और थर्ड इश्यू अगर आप देखेंगे इंडियन करेंसी जो इंडियन रुपी है उसको डॉलर से कंपेयर करेंगे तो उसकी वैल्यू भी डिक्लाइन हुई है, कम हुई है। एक अच्छी चीज़ है कि इंडिया का जो आईटी सेक्टर है उसने अपने आप को कैपिटलाइज किया और एक तरीके से डिमांड के साथ, वर्ल्ड मार्केट के साथ अपने आप को वापस से रिटेन करने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन सवाल ये उठता है कि आईटी सेक्टर क्या भारत की इतनी बड़ी पॉपुलेशन को जॉब जनरेट कर पाएगा? और ये हमेशा से क्वेश्चन भी उठता रहा है कि भारत में अगर जीडीपी के रोल की बात करें तो सेकेंडरी और टेरिसरी यानी मैन्युफैक्चरिंग और सर्विसेज सेक्टर का एक इम्पोर्टेंट रोल है, लेकिन अगर आप ओवरऑल पॉपुलेशन को जॉब जनरेशन के मामले में ये सेक्टर बहुत ज़्यादा जॉब जनरेट नहीं कर पाते। इसी को बोलते हैं के शेप रिकवरी, यानी एक तरफ एक सेक्टर ग्रोथ कर रहा है, आईटी सेक्टर जैसे ग्रोथ कर रहा है, दूसरे सेक्टर जो है, छोटे सेक्टर जो है वो ग्रोथ नहीं कर पा रहे हैं, लोगों के रोज़गार कम हो रहे हैं, डिमांड डिस्ट्रक्शन हो रहा है। इनके अलावा सेकेंड फैक्टर है इन्फ्लेशन। देखिए जितने भी अभी सर्वे आए, चाहे कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स हो या आप देखेंगे इसमें होलसेल प्राइस इंडेक्स, और दोनों के अंदर इंडिकेट करता है कि भारत के अंदर इन्फ्लेशन जो है, महंगाई, मुद्रास्फीति जो है इंक्रीज हो रही है। इनके अलावा भारत सफ़र कर रहा है स्टेगनेंट ग्रोथ के साथ। स्टेगनेंट ग्रोथ का मतलब क्या है कि इकोनॉमी की जो ग्रोथ है वो या तो बिल्कुल स्थिर हो चुकी है, बिल्कुल स्टेबल हो चुकी है, और या जो है बहुत ही कम गति से जो है वो चल रही है, राइट। इन सब के अलावा भारत में जो करंट क्वार्टर के अंदर एक इल्यूजन सा देखने को मिलता है कि भारत ने जो ग्रोथ हासिल करी ये अपने आप में यूनिक है, लेकिन आप इसको अगर कंपेयर करेंगे इंडिया की इकोनॉमी की ग्रोथ पिछले साल 2020 में कोविड नाइन्टीन की वजह से हमारी ग्रोथ नेगेटिव थी, उस कॉन्टेक्स्ट में आपको लगेगा कि ग्रोथ बहुत ज़्यादा हुई है, लेकिन ऐसा है नहीं। इसका मतलब है लो बेस इफेक्ट। पिछले साल अगर मान लेते हैं कि भारत की इकोनॉमी ने पहले क्वार्टर के अंदर, पहले तीन महीनों के अंदर ही 2020 पे तेईस दशमलव कुछ परसेंट का कॉन्ट्रैक्शन इकोनॉमी में देखने को मिला, उस कॉन्टेक्स्ट में बेस ईयर जो बहुत कम हो गया। अगर बेस ईयर का मतलब ईयर टू ईयर जो इन्फ्लेशन का इम्पैक्ट को एनालिसिस करना, तो अगर लो बेस ईयर होगा तब ये लगेगा ग्रोथ अच्छी खासी हुई है, लेकिन अगर आप एक्चुअल में देखेंगे तो ये नेग्लिजिबल है, यानी बहुत ही कम लगती है। इस तरह का सिनेरियो हुआ था 1970 में यूनाइटेड किंगडम और यूनाइटेड स्टेट में, जब ग्रोथ लो ग्रोथ को कंबाइन किया गया था राइजिंग इन्फ्लेशन से। अब बात करते हैं कोज इन इंडिया की, भारत के अंदर महंगाई बढ़ क्यों रही है, तो कई सारे रीजन है, बहुत कॉम्बिनेशन ऑफ फैक्टर्स माना जाता है कि भारत के अंदर एक तो कमोडिटीज़ का प्राइस बहुत ज़्यादा है, दूसरा हाई एसेट प्राइस इन्फ्लेशन देखने को मिलती है। और ये क्यों देखने को मिलती है दोनों चीज़ें, अगर आप देखेंगे मॉनेटरी पॉलिसी को, जितनी मौद्रिक नीति है भारत की अक्रॉस द ग्लोब, उसमें पूरी दुनिया में अल्ट्रा लूज यानी एक तरीके से loose monitoring monetary policy follow की जा रही दुनिया के अंदर, इसका इम्पैक्ट है कि भारत के अंदर एसेट प्राइस इन्फ्लेशन हुई या हाई कमोडिटी प्राइसेस जो है वो आपको ज़्यादा देखने को मिलेगी। इनके अलावा अगर आप फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टमेंट के थ्रू भी देखेंगे तो एक पोर्शन जो है वो लिक्विडिटी का मार्केट के अंदर जो होना चाहिए, इन्होंने एक पोर्शन जो है हमारी मार्केट के थ्रू जो है वो एक तरीके से टुवर्ड्स हमारी मार्केट की तरफ जो है इसको डायरेक्शन दिया, एक तरीके से पुश किया है। लेकिन अगर यूएस और इंडिया की मार्केट को आप देखेंगे तो इंडिया के अंदर मार्केट कैपिटलाइजेशन यानी बाजार पूंजीकरण जो है वो कम है as compare to United State. तो दोनों इकोनॉमीज़ के अंदर आपको डिफरेंस देखने को मिलेगा। इनके अलावा अगर आप भारत की पॉपुलेशन को देखेंगे, यानी भारत की एक बड़ी पॉपुलेशन का हिस्सा, उनके पास कोई बॉन्ड नहीं है, कोई एक तरीके से एसेट नहीं है, कोई इक्विटी नहीं है। इसका मतलब ये है कि एक हिस्से में अगर मान लेते हैं कि एक केस इन द सेंस कि एक अमीर हिस्सा है जो कि आपको देखने को मिलेगा, मिडल और लोअर मिडिल क्लास, इसको कोई बहुत तगड़ा बेनिफिट नहीं हो रहा, अमीर जो और अमीर हो रहा है क्योंकि उनके पास फाइनेंशियल एसेट है। इनके अलावा जो हार्ड एसेट जिसको गोल्ड माना जाता है उसकी भी कमी है। मान लेते हैं कि एक बहुत ही लोअर मिडिल क्लास या बहुत ही मिडिल क्लास इंसान है या व्यक्ति है उसके पास कितनी करेंसी हो, कितनी एसेट होगी, कितनी पूंजी होगी, तो इन सब की वजह से आपको डिमांड जो है वो या इन्फ्लेशन बढ़, बढ़ती हुई नज़र आएगी। इनके अलावा फ्यूल का एक इंपॉर्टेंट रोल है। रिसेंट में आपने देखा होगा, अभी भी हम देख ही रहे हैं कि फ्यूल प्राइस, चाहे पेट्रोल हो चाहे डीजल हो या एलपीजी हो, इन तीनों के प्राइस आपको इंक्रीज होते हुए दिखेंगे। अब ये क्यों हो रहे हैं क्यों नहीं हो रहे हैं उन सब चीज़ों में बात नहीं करेंगे, लेकिन सप्लाई चेन पर या डिमांड एंड एक तरीके से सप्लाई पर इंपॉर्टेंट असर करता है। मान लेते हैं कि एक डीजल के प्राइस या पेट्रोल के प्राइस इंक्रीज हुए, इससे ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट बढ़ी। ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट बढ़ने से क्या हुआ, उस प्राइस की कोई कमोडिटीज़ है, कोई आइटम, उसका प्राइस इंक्रीज हो गया। अब उसका इंक्रीज होने से मान लेते हैं कि एप्पल जो है, सेब का एग्जांपल देते हैं कि पचास रुपये के जी है, लेकिन ट्रांसपोर्ट कॉस्ट बढ़ गई और बहुत सारे फैक्टर की वजह से अब सौ रुपये के जी हो गया। जैसे ही प्राइस बढ़ा तो जो डिमांड है वो कम हो जाएगी, क्योंकि कंज्यूमर कम हो जाएंगे। हर व्यक्ति जो अफोर्ड, जैसे जैसे चीज़ें महंगी हो जाती है तो एक तरीके से डिमांड और सप्लाई, डिमांड जो है या लोगों के एक तरीके से खर्च करने की कैपेसिटी है वो भी अपने आप में कम हो जाती है। तो ये एक रिलेशन है कि एक डिमांड यानी कंज्यूमर तभी कोई चीज़ें परचेज कर पाएगा जब उसके लिमिट में, जब उसके पास पैसा होगा तभी तो खरीद पाएगा, अगर वो नहीं होगा तो वो नहीं खरीदेगा और बहुत ज़्यादा चीज़ें महंगी होगी तो इसका मतलब है कि वो बहुत ही कम चीज़ें परचेज कर पाएंगे। इनके अलावा अगर आप रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की पॉलिसीज़ को देखेंगे तो एक बोला जा रहा है कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया जो लगातार इन्फ्यूज़ कर रहा है मैसिव लिक्विडिटी सिस्टम के अंदर, जिसमें एक्सपेंशनरी मॉनेटरी पॉलिसी यानी एक ऐसी मॉनेटरी पॉलिसी, ऐसी मौद्रिक नीति जिसमें लिक्विडिटी जो है मार्केट के अंदर या लिक्विडिटी जो सिस्टम के अंदर एक तरीके से रिलीज़ की जाती है। इनके अलावा गवर्नमेंट सिक्योरिटी एक्विजिशन प्रोग्राम के अंदर भी आप देखेंगे ऐसा लगता है कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया चाहता है कि छः परसेंट का जो इंटरेस्ट रेट का बॉन्ड है वहाँ तक इसको थ्रेशोल्ड में रखा जाए, उसी एरियाज़ के अंदर रखा जाए। इनके अलावा ये भी डर है कि प्राइवेट सेक्टर जो क्राउड आउट ना कर ले, अपने आप को इन्वेस्टमेंट से बाहर ना निकाल ले। इवन कुछ कॉर्पोरेट तो ये भी थ्रेट करते हैं कि वो डिलीवर्स कर देंगे। डिलीवर्स का मतलब है कि यहाँ पर जो एक तरीके से जो उन्होंने कर्जा ले रखा है कि अपनी एसेट को बेचकर उस कर्जे को देना और उसके बाद वो इन्वेस्ट नहीं कर पाए, क्योंकि अगर वो पहले से ही कर्जे में है, एक हिस्सा उन्होंने अपने एसेट का बेचा और फिर से वो नए इन्वेस्टमेंट करने को लेकर रेडी नहीं होंगे। थर्ड क्या, इंटरेस्ट रेट की बात करें तो सेंट्रल बैंक की अगर हम बात करें तो ज़रूरत क्या है, एक तो लिक्विडिटी को टाइट करिए और मनी कॉस्ट जो उसको पुश करिए कि ये इन्फ्लेशन को और ज़्यादा इशू नहीं क्रिएट करे। जैसे रेपो रेट को अगर इस इसके थ्रू भी इन्फ्लेशन नहीं रुकती तो रेपो रेट को इंक्रीज़ करना पड़ेगा इस साल के एंड में या अगले साल के स्टार्टिंग में। रेपो रेट इन द सेंस कि वो पैसा जो सेंट जो बैंक्स होते हैं जैसे P N B, S B I, ये बैंक आर बी आई से लेते हैं और उसके बदले में इंटरेस्ट पे करते हैं, ठीक है। और ये लॉन्ग टर्म का एक इंटरेस्ट, लॉन्ग टर्म का लोन आप बोल सकते हैं जो शेड्यूल्ड कमर्शियल बैंक या जो बैंक, सरकारी बैंक आप बोल सकते हैं, ये लेते हैं आरबीआई से, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया से। इनके अलावा आप देखेंगे एनपीए के बारे में बताया गया कि जैसे जैसे नॉन परफॉर्मिंग एसेट बढ़ रही है, नॉन परफॉर्मिंग एसेट यानी ऐसी प्रॉपर्टी, ऐसी संपत्ति जिनकी पॉसिबिलिटी कम लगती है कि ये पैसा लौटा पाएंगे कि नहीं लौटा पाएंगे। जैसे किसी ने लोन लिया और लोन जो उसको पे नहीं कर पाया तो वो नॉन परफॉर्मिंग एसेट के अंदर जाएगी। इसको लेकर एक रूल है कितने दिन के बाद एनपीए में हो जाता है, वो सारी चीज़ें। इनके अलावा क्योंकि जो दूसरे स्मॉल सेक्टर हैं जिसमें डायरेक्ट सब्सिडीज़ की रिक्वायरमेंट, जैसे small and medium size entrepreneurship है, माइक्रो स्मॉल एंड मीडियम एंटरप्राइज है, इनको कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक का सबसे ज़्यादा असर हुआ। और क्योंकि एनपीएज बढ़ने का भी डर है तो अब बैंक भी जो है बहुत ही कम स्केल पर रिस्क लेने के लिए तैयार होता है कि हम इसमें रिस्क लें कि नहीं लें। और भारत में देखा जा रहा है कि इंडिया का small and medium scale sector जो है मिन्स्की मोमेंट जो है फेस कर रहे हैं। मिन्स्की मोमेंट बेसिकली क्या था, एक इकोनॉमिस्ट थे हाइमन मिन्स्की, इन्होंने ये बोला था कि क्रेडिट के अंदर या क्रेडिट साइकिल के अंदर तीन अलग अलग स्टेजेस होती है, जिसमें पहली स्टेज में देखते हैं कि पहली स्टेज के अंदर एक कोशिश बिल्कुल एक तरीके से ध्यानपूर्वक लोन दिया जाता है और इसमें रिस्क को भी ध्यान में रखा जाता है बैंकर्स के द्वारा, जो लोन देने वाला है बैंकर। इसके अलावा इसमें सेकंड स्टेज के अंदर क्या होता है कि जो ट्रस्टवर्ती डेटर होते हैं, जिनमें जिनको लोन दिया, जो विश्वास पात्र कर्ज लेने वाले होते हैं, उनको लोन दिया जाता है। और इसके बाद आता है थर्ड वाला कि जिसमें बहुत ज़्यादा उत्साहवर्धक होते हैं, उसमें ये भी ध्यान नहीं रखते कि क्या वो इंटरेस्ट को पे कर पाएगा और क्या वो प्रिंसिपल को पे कर पाएगा। इन सब चीज़ों को ध्यान में रखते हुए बिना भी लोन देते हैं। तीन स्टेजेस के अंदर हाइमन मिन्स्की का ये कंसेप्ट था, मिन्स्की मोमेंट जिसको बोलते हैं। मिन्स्की मोमेंट अब इंडिया के कॉन्टेक्स्ट में कैसे है, देखिए मिन्स्की मोमेंट जो है ये मार्क किया जाता है डिक्लाइन ऑफ एसेट प्राइस की, जो संपत्ति है उसकी कीमत कम हो रही है। दूसरा, बड़ी संख्या में मास पैनिक, लोगों को पैनिक कर सकती है। और थर्ड जो है कि ये inability of debtors to pay their interest and principal, यानी जिन्होंने लोन ले रखा है उनकी इनेबिलिटी शो करता है कि वो शायद अपना लोन जो है पे नहीं कर पाएंगे, इंटरेस्ट और प्रिंसिपल को जो है वो मूलधन और ब्याज दोनों को ही पे करने की सिचुएशन में नहीं है। इन सबसे ये कि भारत जो है मिन्स्की मोमेंट के अंदर पहुंचा, जहां पर पब्लिक सेक्टर यूनिट जो है जिनमें कुछ बैंक्स भी हैं जिनको इमीडिएट बेसिस पर रिकैपिटलाइजेशन की ज़रूरत है या पुनः पूंजीकरण की ज़रूरत है। और भारत में अगर 18 महीने, पिछले 18 महीनों में देखोगे तो बहुत सारे बैंक्स और फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन जो है वो कोलैप्स करे हैं, क्योंकि लगातार लोन इनमें इंक्रीज हुआ। और बैड लोन्स बोलते हैं कि ऐसा लोन जो मतलब जिन्होंने पैसा ले रखा लेकिन पैसा वापस कर नहीं रहे बैंक का, बहुत सारी ऐसी चीज़ें देखने को मिली है। इस कॉन्टेक्स्ट में क्या होगा, इस कॉन्टेक्स्ट में अगर आप पिछले सात सालों के अंदर देखोगे तो भारत में क्रेडिट ग्रोथ जो है मल्टी ईयर लो देखने को मिली, लगभग 5.6 परसेंट। अभी इस कॉन्टेक्स्ट में जब रियल एस्टेट और आप लोन नहीं देंगे, मान लेते हैं बैंक के पास पैसा नहीं होगा, बैंक अब रिस्क लेने से थोड़ा डरने लगे कि हम पैसा दें कि ना दें, अगर हम इस कॉन्टेक्स्ट में आप देखेंगे जो रिस्क वाले लोन है उनको बैंक देना नहीं चाहते, और क्योंकि भारत के अंदर डिमांड एकदम से आप नीचे देखेंगे अलग अलग सेक्टर्स के अंदर, रियल एस्टेट और ऑटोमोबाइल के सेक्टर के अंदर भी डिमांड बहुत अच्छी अभी भी नहीं है, और अगर लोन उनको नहीं मिलेगा या उनको एक तरीके से पैसा नहीं मिलेगा तो जो एक तरीके से इंडियन इकोनॉमी के अंदर जो लो ग्रोथ का साइकिल है वो लगातार देखने को मिल सकता है, और इसका रिजल्ट होगा हायर इन्फ्लेशन, महंगाई लगातार बढ़ती हुई देखने को मिलेगी, और हायर डिमांड एंड ग्रोथ का जो एक कंसेप्ट है, यानी डिमांड बढ़ेगी तभी तो ग्रोथ बढ़ेगी, अगर डिमांड ही नहीं होगी तो इकोनॉमी के अंदर ग्रोथ कैसे बढ़ेगी। इसके लिए ज़रूरी क्या है, पॉलिसी के अंदर इंटरवेंशन करिए, इंटरवेंशन करना, ताकि अगर इंटरवेंशन नहीं हुआ, एब्सेंस रही, उसका इंटरवेंशन नहीं होता पॉलिसी के अंदर, तो भारत के शेप रिकवरी में कंटिन्यू करता रहेगा, जहां पर लार्ज कॉरपोरेट जो होंगे जिनका लो डेट है वो लगातार प्रॉस्पर होते रहेंगे, आगे बढ़ते रहेंगे, और दूसरी ओर स्मॉल एंड मीडियम सेक्टर जो हैं वो आगे नहीं बढ़ पाएंगे, क्योंकि उन्होंने आ, उनको एक तरीके से पैसा नहीं मिलेगा, सपोर्ट नहीं मिलेगी और पॉलिसीज़ की सपोर्ट नहीं मिलेगी। उस कॉन्टेक्स्ट में क्या होगा, यानी एक जो मेजर सेक्टर जो है, जैसे यहाँ पर आप देखें स्मॉल एंड मीडियम सेक्टर, ये बड़ी संख्या में रोज़गार जनरेट करता है, तो जॉब क्रिएट नहीं होगी, और जॉब क्रिएट नहीं होगी तो अनएम्प्लॉयमेंट रेट भी भारत के अंदर इंक्रीज होगा। देखिए बहुत सारे एडिटोरियल हैं, ये भी आर्टिकल अच्छा स्पेस एंड न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी को लेकर, और राइट हैंड साइड एक आर्टिकल है ब्रेस्ट फीडिंग को लेकर। तीनों आर्टिकल अच्छे हैं। हम कोशिश करेंगे जैसे जैसे हम लोग इम्प्रूवमेंट करेंगे एडिटोरियल को मैक्सिमाइज करने की और सिंपल से सिंपल बनाने की कोशिश करेंगे विद your support. तो इस द हिंदू के एडिटोरियल पार्ट में इतना ही। Thank you all, जय हिंद।